Hello students, I am Mala ma'am, your science teacher. Today we will learn science chapter 2 which is about plant so useful. Plant कितना यूजफुल है हमारे लिए, कितना उपयोगी है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। ये चैप्टर टू है साइंस का। पहला चैप्टर आप मैंने आपको पढ़ा चुकी हूँ। अब इस चैप्टर पे ध्यान देंगे। अगर आपके पास बुक है तो प्लीज़ अपना बुक ओपन कीजिए और put your finger on the book. अपनी उंगली बुक पे रखिए। जैसे जैसे मैं पढ़ती हूँ वैसे वैसे आप भी अपने बुक पे उंगली रखिए और देखिए। और अगर आपके पास बुक नहीं है तो प्लीज़ अटेंटिवली मैं जैसे बता रही हूँ वैसे आप उस पर ध्यान दीजिए। इस चैप्टर का नाम है प्लांट सो यूजफुल। प्लांट बहुत हमारे लिए उपयोगी है। इस चैप्टर का लेसन हाईलाइट, इस चैप्टर का लेसन हाईलाइट्स है the different things we get from plants. हम लोग अलग अलग चीज़ें, भिन्न भिन्न प्रकार की चीज़ें पौधों से प्राप्त करते हैं। अब यहाँ देखिए, get set and go. Circle the things we get from plants. नीचे कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं, देखें। इस पिक्चर को सर्किल करना है जो हमें पौधों से प्राप्त होता है। ये फ्लावर है, ये चीज़ है, ये कैबेज है, ये मिल्क है और ये स्ट्रॉबेरी है। अब इन सब में से कौन-कौन सी चीज़ें पौधे से हमें मिलता है उसमें आपको सर्किल करना है, गोला लगाना है। उसके बाद अब यहाँ पढ़ते हैं, plants are our neighbours on earth. पौधे हमारे पड़ोसी हैं, पृथ्वी पर ये हमारे पड़ोसी हैं। They provide us with various things, for example the air we breathe, the food we eat and the clothes we wear. They provide us with various things. यह हमें प्रोवाइड करना यानी उपलब्ध कराना हमको देता है। वेरियस, वेरियस मीन्स होता है बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि एयर, हवा जो कि हम सांस लेते हैं, ब्रीथ करते हैं, सांस लेते हैं, भोजन जो हम खाते हैं, कपड़े जो हम पहनते हैं, ये सभी चीज़ें हमें पौधों से मिलता है। Plants also provide food and shelter to animals. पौधे जानवरों के लिए भी भोजन और शेल्टर, शेल्टर मीन्स होता है आश्रय, जहाँ पे हम लोग रहते हैं, घर, ये प्रोवाइड कराता है। प्रोवाइड मतलब होता है उपलब्ध कराना। ये जानवरों के लिए भी भोजन और घर उपलब्ध कराता है। कौन? प्लांट्स, पौधे। इन दिस लेसन, इस लेसन में, इस पाठ में we will learn more about the importance of plant. इस पाठ में हम पौधों के बहुत सारे इम्पोर्टेंस के बारे में, महत्व के बारे में जानेंगे कि पौधों का हमारे जीवन में क्या महत्व है। ऑल लिविंग, यहाँ पर देखें, प्लांट्स गिव अस फूड, पौधे हमें भोजन देते हैं। All living things need to eat food to live and grow. पौधे हमें भोजन भोजन देते हैं। ऑल लिविंग थिंग्स, सारी चीज़ें, सारे जीवित चीज़, सारे लिविंग थिंग्स, सारे सजीव वस्तुएँ नीड टू ईट, उन्हें भोजन की आवश्यकता होती है। फूड, भोजन की आवश्यकता होती है। टू लिव एंड ग्रो, जीने के लिए और बढ़ने के लिए जितने भी जीवित प्राणी हैं, सजीव वस्तुएँ हैं, उन्हें खाने के लिए भोजन की ज़रूरत होती है, जीवन के लिए, जीने के लिए और बढ़ने के लिए। Food gives us energy to study, work and play. भोजन हमें एनर्जी देता है। किस लिए देता है energy? Study, work and play, पढ़ने के लिए, काम करने के लिए और खेलने के लिए। ये भोजन हमें एनर्जी देते हैं। एनर्जी यानी ऊर्जा, ताकत, शक्ति हमें देते हैं। It keeps us healthy and strong. ये जो भोजन है ये हमें स्वस्थ और मजबूत रखता है। Plants are the only living things that can make their food on their own. पौधा एक ऐसा जीवित सजीव वस्तु है जो अपना भोजन स्वयं बनाता है, खुद बनाता है। We call them the primary producer. हम लोग इसे प्राइमरी प्रोड्यूसर कहते हैं, प्राथमिक निर्माता। प्राइमरी प्रोड्यूसर मीन्स होता है प्राथमिक निर्माता। हम लोग इसे प्राथमिक निर्माता कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे फ्रूट के बारे में।
Fruits. We eat fruit of many plants. हम लोग कई पौधों के फल को खाते हैं। Examples apple, guava, banana, pear, mango, watermelon, peach, orange and grapes. ये सभी फल पौधों के फल हैं जिसे हम लोग खाते हैं। Fruits are healthy and good to eat. फल are healthy and good to eat, खाने में ये स्वास्थ्य के लिए अच्छे हैं, खाने के लिए ये बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक होते हैं और अच्छे होते हैं। Fruits come to many colours, shape and sizes. फल कई आकार में, कई रंगों में और कई आकृति के होते हैं। ये एक जैसे सभी पौधे के फल एक जैसे नहीं होते हैं, सबका आकार, सबका रंग, सबका आकृति अलग अलग होता है। शेप मीन्स होता है आकृति और साइज मीन्स होता है आकार, बड़ा है छोटा है, इसे हम आकार कहते हैं। They are used for making jams, jellies, squeezes, juice and dessert. इसका प्रयोग हम लोग मुरब्बा बनाने के लिए करते हैं, जेली बनाने के लिए करते हैं, रस बनाने के लिए करते हैं, डेजर्ट यानी मिठाइयाँ बनाने के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। ड्राई फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स यानी सूखे फल, सूखे फल को हम लोग मेवा भी बोलते हैं। We get dry fruits from plants. हम ड्राई फ्रूट्स भी हमें पौधों से ही मिलता है। These are the fruits और seeds of plants that are dried and eaten. ये फूल, ये फ्रूट्स बीज होते हैं पौधों के, या तो बीज होते हैं या फल होते हैं जिसे हम सुखा करके खाते हैं। Dry fruits make healthy snacks. सूखे मेवे, सूखे फल से हेल्दी स्नैक्स, हेल्दी स्नैक्स स्वस्थ स्नैक्स यानी जो हम लोग शाम के समय कुछ नाश्ते में लेते हैं उसे हम स्नैक्स कहते हैं। तो ये ड्राई फ्रूट एक अच्छा स्नैक है, स्वास्थ्यवर्धक स्नैक है, हेल्दी स्नैक्स है। They are eaten raw and also used in biscuits, cakes, sweets and many other food items. ये कच्चा खाया जाता है और इसका प्रयोग बिस्कुट बनाने, केक बनाने या मिठाई बनाने या और भी कई तरह के भोजन बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल के रूप में almonds, pistachio, walnut, hazelnut and cashew nut. ये सब जो हैं ये सूखे सूखे फल हैं, सूखे मेवे हैं। वेजिटेबल्स, अब हम सब्जियों के बारे में पढ़ेंगे। We get many vegetables from plants. हमें पौधों से कई तरह के सब्जियाँ मिलती हैं। Vegetables contain nutrients that are important for our health and growth. Vegetable में बहुत प्रकार के पौष्टिक तत्व होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए और हमारे ग्रोथ के लिए यानी विकास के लिए बहुत ज़रूरी होता है। When we eat a vegetable we eat one or the other part of a plant. When we eat a vegetable, जब हम वेजिटेबल खाते हैं, we eat one or other part of a plant, हम पौधे के एक या और भी दूसरे पार्ट को वेजिटेबल के रूप में हम खाते हैं। जैसे किसी पौधे का हम फल खाते हैं, कि, किसी का पत्ता खाते हैं सब्जी के रूप में, किसी का फूल सब्जी के रूप में खाते हैं। एग्जाम्पल के रूप में आप देखिए वेजिटेबल्स है स्पिनाच, लेट्यूस, कैबेज। ये कौन से पार्ट हैं पौधे के? ये हैं लीव्स। उसी तरह से पोटैटो एंड ओनियन, ये पौधे के कौन से पार्ट हैं? ये हैं स्टेम, पौधे का स्टेम होता है। कैरोट, रेडिश, टर्निप, ये पौधे का कौन सा पार्ट है? ये पौधे का रूट है। तो आज इतना ही, शेष अगले चैप्टर अगले पार्ट में, वीडियो के अगले पार्ट में मैं भेजूँगी। इसे आप बार बार दोहराएंगे, पढ़ेंगे। Thank you.